Hello friends, welcome to EXAMTAK। तो फाइनली फ्रेंड्स, आज से अपन इंग्लिश जो MPTET verg 2 वालों का है उसके कोर्स की तैयारी करने जा रहे हैं। तो पूरा टॉपिक वाइज जो सिलेबस में है उसी के अकॉर्डिंग तैयारी करेंगे फ्रेंड्स। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, इंग्लिश की पूरी पेडागॉजी विथ 125 नंबर का, हाँ फ्रेंड्स 125 का जो आना है पूरा प्रैक्टिस के साथ आपको कवर करवाया जाएगा। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, सही और ऑथेंटिक पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए आज मैं आपको इंग्लिश वर्ग दो का जो है लेटर, लेटर का जो दिया है चार प्रकार के लेटर आना, तो उनका हर प्रकार से आपको समझाने जा रहा हूँ, तो आप ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले लेटर, तो लेटर क्या है? A letter is a written written message that can be hand written और प्रिंटेड और पेपर। मतलब सबसे पहले आपने देखा होगा अब आजकल पत्र नहीं लिखे जाते क्योंकि मोबाइल चल गया। पहले जो होते थे पत्र के माध्यम से एक दूसरे के विचारों का आदान प्रदान किया जाता था, तो उसको लेटर कहा जाता friends. It is usually send to the receipt receiver via mail और पोस्ट इन अ एनवलप, यानी कि इसको पहले रिसिप्ट और रिसीवर मतलब एक भेजने वाला रहता है और एक प्राप्त करने वाला रहता है। तो आजकल इसको ईमेल और पोस्ट के माध्यम से भेजा जाता है, मतलब ये ईमेल के माध्यम से और पोस्ट के माध्यम से अभी भेजा जाता है, या एनवेलप, एनवेलप के माध्यम से अपने विचारों का आदान प्रदान किया जाता है। It's a mean of communication that contribute a text message, मतलब कोई, मतलब कई प्रकार के लोग टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से भी इसको भेजते हैं। Which can be hand written, type on printed, send by me, send one one person to another, via email और post, inform, complain report, required, requesting something. मतलब इसको आप कई बार तो मेल भेजते हैं रिपोर्ट करने के लिए, कंप्लेन करने के लिए, इस प्रकार की चीज़ों में हमेशा लेटर यानी पत्र का इस्तेमाल किया जाता है। आज भी ये पत्र हमेशा चलते हैं क्योंकि हर एक प्रकार की चीज़ें आती हैं और आप डायरेक्ट नहीं बोल सकते, तो अपने विचारों को पत्र के माध्यम से बताते फ्रेंड्स। तो चलिए मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले आप देखिए फॉर्मल लेटर। तो फॉर्मल लेटर क्या कहलाता है मैं आपको वो बताने जा रहा हूँ। तो फॉर्मल लेटर सबसे पहले लेटर दो प्रकार के होते हैं, एक फॉर्मल लेटर होता है फॉर्मल लेटर, दूसरा इनफॉर्मल लेटर। तो फॉर्मल लेटर क्या कहलाता है फ्रेंड्स, मैं आपको वो बताने जा रहा हूँ। तो फॉर्मल लेटर इसको कहते हैं also known as business letter, मतलब जो एकदम ऑफिशियली टाइप की भाषा में यूज़ किए जाते हैं। तो क्या बिजनेस लेटर इंक्लूड एप्लीकेशन, मतलब जो स्कूल वगैरह में एप्लीकेशन लिखी जाती वो letter, letter high authorised and letter newspaper editor.
यानी कि जो न्यूज़पेपर और बिजनेस में और एप्लीकेशन में जो चीज़ चलती हैं ये फॉर्मल लेटर के अंतर्गत, जिसमें एकदम सभ्य भाषा, सरल भाषा, नम्र भाषा, पोलाइटली भाषा का यूज़ किया जाता है, ये फॉर्मल लेटर के अंतर्गत आते हैं। सेकंड मतलब सेकंड उसी का friends semi formal letter. Semi formal letter के सेमी फॉर्मल लेटर के अंतर्गत क्या आता है फ्रेंड्स, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि सेमी फॉर्मल लेटर देखिए, a letter of neighbour, a letter of professor, a letter of नई, a letter of college, college वगैरह के लिए, प्रोफेसर वगैरह के लिए जो लेटर लिखे जाते हैं तो ये सेमी फॉर्मल लेटर कहलाते हैं फ्रेंड्स। अब इनफॉर्मल लेटर कौन से कहलाते हैं? Informal letter of to friends, मतलब जो फ्रेंड मित्रों के लिए, फैमिली मेम्बर्स के लिए, पर्सनल किसी के लिए, सोसाइटी के लिए, फ्रेंडली लेटर, नोट्स वगैरह, इस टाइप के लेटर हमेशा किस में आते हैं? इनफॉर्मल लेटर में आते हैं फ्रेंड्स। अब देखिए मैंने आपको बताया फॉर्मल लेटर, इनफॉर्मल लेटर के बारे में बताया। अब देखिए आपके सिलेबस में फ्रेंड्स हैं क्या क्या है सिलेबस में, एक बिजनेस लेटर है कि बिजनेस लेटर के बारे में भी आपको बताना है, तो मैं नॉर्मली से आपको जानकारी दे दूं। This letter is written among business conversation, generally content commercial information such a quotation, order, complain, claim, letter for collection E T C. Such letter are always strictly formal and follow structure and pattern for formalities. यानी कि बिजनेस लेटर में जैसे आपने बोला देखा होगा कि अपन डायरेक्ट तो नहीं बोल सकते ना कि मतलब हमें इतने क्वांटिटी दे देना, इतने ये दे देना। आप एकदम मतलब पोलाइटली भाषा में, विनम्र भाषा में यहाँ से एक लेटर भेजेंगे लिख करके, और फिर उसके माध्यम से आप बताएंगे कि हमें मतलब इस इस टाइप से पूरा नियम पूर्वक मैं आपको बताऊंगा। तो ये किस किस के लिए लिखा जाता है कि देखिए कोई कंपनी से आपको कुछ कोटेशन खरीदना है तो उसका कोटेशन, ऑर्डर करना है तो सबसे पहले ऑर्डर, या कोई चीज़ अब आपने परचेस की है, परचेस की है तो उसका कंप्लेन करना है, डिफेक्टिव हो चुकी तो उसको कंप्लेन करना कंपनी को कि हमने इतने परचेस की थी, इस डेट को परचेस की थी, तो उसकी कंप्लेन करना चाहते हैं। क्लेम कर रहे हैं, कोई चीज़ डिफेक्ट हो गई है तो क्लेम कर रहे हैं, उसके लिए लेटर, कुछ कलेक्शन कर रहे हैं आप उसके लिए, तो ये चीज़ बिजनेस लेटर में भी यूज़ की जाती है फ्रेंड्स। अब सेकंड आता है ऑफिशियल लेटर। ऑफिशियल लेटर में क्या आएगा friends, this type letter written to inform office branch, सब मतलब ये चीज़ें हमेशा वहाँ पर होती हैं, जैसे ऑफिस में हो गई, स्कूल में हो गई, और ये चीज़ें मतलब एकदम विनम्र तरीके से, एकदम रिस्पेक्ट तरीके से, डियर सर मैम, इस टाइप का सर मैम, तो उस टाइप की चीज़ें यहाँ पर होती हैं। सब टर्न ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन मतलब सिर्फ एकदम पॉइंट टू पॉइंट बात होगी और उसमें उस कुछ नहीं, अपनी मेन बात रखी जाएगी और सारे रूल रेगुलेशन के अकॉर्डिंग होगी। Usually relay official information like rule regulation.
Rule regulation event any other such information official letter also formal nature and follow certain structure, मतलब सारे रूल रेगुलेशन के तहत इसको लिखा जाएगा। इसके बाद आता फ्रेंड्स सोशल लेटर। इसके बाद अपना आएगा सोशल लेटर। तो social letter, a personal letter written on a occasion on a special event is known as a social letter, congratulatory letter, congratulatory letter, condolence letter, invitation, invitation letter, invitation letter नहीं देते आप, वो वाला है E T C R social letter. मतलब सोशल लेटर में आपके ये होंगे कि आप किसी को अगर बधाई देना चाहते हैं तो वो लेटर होगा, किसी को निमंत्रण देना चाहते हैं तो ये होगा। इस प्रकार के लेटर अपने सोशल लेटर के अंतर्गत आते हैं। अब circular letter, circular letter a letter that announce information to a large number of people is a circular letter. The same letter circular to large group people to correspond some important information like a change of address, change in management, the retirement of partner etc. मतलब सर्कुलर लेटर जो अपने बीच के लोगों के लिए लिखा जाता है, मैनेजमेंट के लिए लिखा जाता है या रिटायरमेंट के लिए लिखा जाता है, एड्रेस वगैरह बदलने के लिए, जैसे आपके मतलब कहीं के एड्रेस हैं तो उनको बदलने के लिए सर्कुलर लेटर लिखा जाता है। अब employment letter, any letter with respect to the employment process like joining letter, promotion letter, application letter. मतलब आपने देखा होगा नौकरी वगैरह के लिए जब आपका ज्वाइनिंग लेटर आता है तो आपको एकदम मतलब उस टाइप में आपको लिखा रहेगा, तो ये भी आपके सिलेबस में है। Any letter respect to the employment process like joining letter, promotion letter, application letter E T C, तो एम्प्लॉयमेंट लेटर के अंतर्गत आएगा फ्रेंड्स ये। जैसा कि अभी मैंने आपको लेटर के बारे में नॉर्मल बताया फ्रेंड्स, अब मैं आपको इनफॉर्मल लेटर के बता, बारे में बताने जा रहा हूँ कहाँ कहाँ इनफॉर्मेटिव लेटर का यूज़ किया जाएगा। An informal letter also referred to a friendly letter is a personal letter written to friends और relative informal letter to friend. मतलब ये इनफॉर्मल लेटर है अपने मित्रों को और अपने रिलेटिव के लिए लिखा जाता है। It is a written, written in a personal fashion. You can write to anyone with whom you have non professional relationship, although this doesn't exclude business partner or worker who you are friendly with either. मतलब ये मतलब नॉन प्रोफेशनल रहता है, जो आपकी घर की भाषा जो यूज़ की जाती है वो भी आप इसमें कर रख सकते हैं, नॉर्मल वे में यूज़ कर सकते हैं। रिलेशनशिप वगैरह में ये किसी प्रकार की में उसमें ये इस लेटर का यूज़ किया जाता है।
The letter can be used some reason like convey message, news, giving advice, congratulation, receipt, requesting information, asking question. मतलब ये इसमें किया जाता है कि नॉर्मल मैसेज में एडवाइस देने के लिए, कॉन्ग्रेचुलेशन देने के लिए, इस प्रकार के लेटर में इनफॉर्मल लेटर का यूज़ किया जाता है। It is a personal letter, मतलब ये पर्सनल लेटर है, रिटर्न बाय फैमिली, मतलब फैमिली में किस किस को भेज सकते हैं, ये फैमिली में आप भेज सकते हैं अपने किसके लिए, फैमिली लाइक फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स के लिए, सिबलिंग के लिए, भाई बहन के लिए, कजिन वगैरह, पेरेंट्स के लिए, अदर क्लोज मतलब अदर क्लोज फ्रेंड के लिए राइटिंग इन्फॉर्मेशन लेटर का इन्फॉर्म इनफॉर्मल लेटर का यूज़ किया जाता है। Can afford to be friendly, make personal emotion tone, मतलब इसमें आप अपनी पर्सनल और इमोशन टोन शेयर कर सकते हैं। अब ये आप याद रखिए फ्रेंड्स, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इनफॉर्मल लेटर के टॉपिक, मतलब इनफॉर्मल लेटर कहाँ कहाँ यूज़ किया जाता है, तो वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे ये। Below list of a new important topic, मतलब इन इन्विटेशन, मतलब मित्रों को इनवाइट करने के लिए, advertising friend, advert advising friend, advising, advising friend के लिए, अपोलोजाइज के लिए, क्षमा मांगने के लिए, मतलब उनको सजेस्ट करने के लिए, क्षमा मांगने के लिए, thinking a friend spending the holiday together, मतलब छुट्टी लेने के लिए, रिमाइंडिंग फ्रेंड्स के लिए, कॉन्ग्रेचुलेशन फ्रेंड के लिए, रिक्वेस्टिंग टू हेल्प के लिए और एडमिटिंग मिस्टेक के लिए, मतलब इन सारी चीज़ों में इनफॉर्मल लेटर का उपयोग किया जाता है फ्रेंड्स। I hope आप समझ चुके होंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इनको अच्छे से लिख लीजिएगा, नोट्स वगैरह बना लीजिएगा। अब देखिए friends, this is no set formal और informal informal letter, but these are general pattern some convincing that people usually follow. मतलब फॉर्मल और इनफॉर्मेटल जो लेटर लिखे जाते हैं उनके लिए मैक्सिमम यही चीज़ें यूज़ की जाएंगी, तो आपको ये याद रखना है क्योंकि एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन बनेंगे फ्रेंड्स। तो सबसे पहले, सबसे पहले क्या डालना है, एड्रेस ऑफ the sender, मतलब सेंड जो भेजने वाला रहता है उसका एड्रेस डाला जाता है सबसे पहले। तो आपको the first thing write is your address, the address of the writer, basically the sender address, मतलब सबसे पहले तो जो सेंड कर रहा उसका एड्रेस यहाँ पर डाला जाएगा फ्रेंड्स, बेसिकली उसी का एड्रेस डाला जाएगा। फिर it is also now as address return address as fact backup address, in case return gets damage unaccepted, include house number, street, area, pin, ये सारी चीज़ें फ्रेंड्स यहाँ पर डाली जाएंगी। सेंड एड्रेस के बाद रिटर्न एड्रेस डाला जाएगा, उसमें आपको तीन अंक का वो रहेगा, मैक्सिमम तीन लाइन में आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताऊंगा। Number, street, area, pin code, country, ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है, ये डाली जाएंगी।
इसके बाद फ्रेंड्स आएगा डेट, मतलब आप देखा सबसे पहले सेंडर का नाम, फिर सेंडर के नाम के साथ डेट आएगी फ्रेंड्स। अब डेट में क्या, डेट आपको किस प्रकार से लिखना मैं आपको वही बता दूँ। Next just below address we write the date, this allow the reader to have reference as to when informal letter was written. मतलब यहाँ डेट आपको इस टाइप से लिखनी है, से 25 जुलाई 2023, इस टाइप का आप डेट में लिखेंगे। और एक और डेट आप डेट में इसी टाइप से लिखेंगे तो आपको यही मान होगा। फिर salutation, it is customary greeting to reader depending upon the interaction between writer and reader. जैसे नहीं लिखते dear sir, dear sir, greeting में इस टाइप से लिखा जाएगा तो सैलू-, सैल्यूशन ये कहला जाएगा फ्रेंड्स। अब इसके बाद आपका आता है, अब इसके बाद फ्रेंड्स आएगा बॉडी ऑफ द लेटर, मतलब जिसके लिए आप लिखना चाह रहे हैं, जिस प्रकार से लिखना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे आपका बॉडी ऑफ द लेटर आ जाएगा। सैल्यूटेशन के बाद बॉडी ऑफ द लेटर आ जाएगा। It include the next that embodies the purpose of writing. It may consist one more the paragraph. Each paragraph focus on a different idea, query, event. मतलब बॉडी ऑफ द लेटर में ये दिखाना जाएगा, लिखा जाएगा कि आप किस लिए ये जानकारी चाह रहे हैं, कहाँ भेज रहे हैं, वो सारी क्वेरी, आइडिया, ये सारे बॉडी ऑफ द लेटर के अंतर्गत आएँगे। इसके बाद आएगा concluding remarks. This part indicated that, this part indicated that letter is going to end. A concluding remark like love you, miss you, word E T C. मतलब कंक्लूडिंग रिमार्क जो आप नीचे लिखते हैं योर फेथफुली वगैरह, तो वहाँ पे आप लव यू, मिस यू ये चीज़ लिखेंगे तो उनको कंक्लूडिंग रिमार्क कहा जाता है। फॉर्मल इनफॉर्मल दोनों लेटर में यही रहेगा। फिर कम कॉम्प्लीमेंट्री क्लाउज, मतलब यहाँ पर आप <clears throat> अपना वाक्य जो बोलना चाह रहे थे वो बंद करेंगे। कॉम्प्लीमेंट्री क्लाउज में से बोलते हैं योर ओबिडेंटली, तो इस टाइप का कॉम्प्लीमेंट्री क्लाउज यहाँ पे लास्ट में लिखेंगे। इसको देखिए कैसे एक्सप्लेन करेंगे। It is warm, it is warm subscription for the reader. It is also followed by the name of writer. The first word complimentary close always start with a capital letter. मतलब जब आप कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज लिखेंगे तो हमेशा आपको कैपिटल लेटर में मतलब लिखना पड़ेगा। Y O U R yours faithfully your, इस टाइप का जो लिखेंगे तो आप कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज करेंगे फ्रेंड्स। अब कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज के बाद सिग्नेचर लाइन, मतलब लास्ट में आप आपका नाम वगैरह लिखेंगे। It mention the name of writer, the hand written signature goes above this line below of closure. तो ये इतनी चीज़ लिखने के बाद आपका लेटर पूरा नियमबद्ध तरीके से लिख जाएगा फ्रेंड्स। अब मैं आपको स्ट्रक्चर के माध्यम से ही बताऊंगा।
ये देख सकते हैं आप, इनफॉर्मल लेटर का फॉर्मेट ये दिया गया है। तो address address of the sender मतलब जो सेंड करता है उसके लिए यहाँ सबसे ऊपर लिखा जाएगा, दूसरे नंबर में डेट लिखी जाएगी, तीसरे में सॉल्यूशन, फिर ओपनिंग पैराग्राफ, फिर मेन बॉडी आएगी आपकी, फिर कंक्लूडिंग पैराग्राफ, फिर कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज, फिर सिग्नेचर और नेम। ये सारी चीज़ इन्फॉर्मेशन में ये याद रखिएगा फ्रेंड्स, आपके जो टॉपिक में दिया गया यहीं से आपका क्वेश्चन आंसर बनेंगे कि सबसे पहले क्या आएगा, एड्रेस ऑफ द सेंडर, फिर क्या आएगा डेट, फिर क्या आएगा सॉल्यूशन, फिर ओपनिंग पैराग्राफ, फिर मेन बॉडी, फिर concluding paragraph, complimentary close, signature और नेम, ये फॉर्मेट में आएगा फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको एड्रेस सबसे पहले देखिए दोनों प्रकार से देख लीजिए। एड्रेस में आपको मैक्सिमम तीन लाइन लिखना है तो आपका मेन एड्रेस हो जाएगा। इसके बाद आपका new Delhi eleven eleven zero five open code, तीन लाइन में आपका एड्रेस सेंडर का एड्रेस हो जाएगा। इसके बाद आपको डेट इस टाइप से लिखनी है, 21 अप्रैल 2020, तो आपकी ये डेट हो जाएगी फ्रेंड्स। अब सॉल्यूशन या ग्रीटिंग डियर राहुल, ये इस टाइप से आपको लिखना है, तो इसको सॉल्यूशन और ग्रीटिंग कुछ भी बोल सकते हैं फ्रेंड्स। फिर I hope my letter friends you good health you will be glad now, मतलब उसके बारे में बताना है आपको। फिर उसके बाद ये आपको मेन बॉडी का स्ट्रक्चर लिखना है, ये स्ट्रक्चर मेन बॉडी का, तो वो लिखने के लिए तीन बातों का आपको ध्यान रखना है। ये एग्जाम में पूछा भी, एग्जाम में फ्रेंड्स आपका पूछा भी जा सकता है किन किन बातों का ध्यान रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इनका मतलब इनका ध्यान रखना है। राइट इन्फॉर्मेशन पर्सनल टोन, मतलब आपको यहाँ पर आपकी जो personal tone, this is part three paragraph, मतलब ये तीन बातें आपको ध्यान रखनी है कि you can write brief about purpose of writing, मतलब आपकी राइटिंग शुद्ध होनी चाहिए, एकदम साफ होनी चाहिए। You can write detail about the purpose, आप जिस पर्पस के बारे में बात कर रहे हैं एकदम सटीक पॉइंट वाइज वही होनी चाहिए। कंक्लूडिंग लाइन मतलब एकदम सही शॉर्ट लाइन होनी चाहिए आपकी। इसके बाद with love your your affectionately, मतलब आपको ये लिखना है कॉम्प्लीमेंट्री क्लोज में ये लिखना है। फिर इसके बाद आपके नाम में ऋषभ शुक्ला डाल दिया तो आपका इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेटिव लेटर इस प्रकार से लिख करके कंप्लीट हो जाएगा। I hope friends आपको समझ में आया होगा। से आप देख सकते हैं मैं आपको लेटर दिखाने जा रहा हूँ। ये लेटर लिखा गया उसी के लिए 129 नवयुग अपार्टमेंट पीतमपुरा दिल्ली, इतना एड्रेस है। देखिए मार्च एक मार्च 2009 ऐसा भी लिख सकते हैं, डियर रुद्र। फिर ये सारी चीज़ लिखी फ्रेंड्स, ये बॉडी का स्ट्रक्चर आ गया। आप देख सकते हैं बॉडी का स्ट्रक्चर ऐसा लिखने के बाद ये सारी चीज़ ऐसी आती है, ये पूरा बॉडी स्ट्रक्चर हो जाता है। ये बॉडी स्ट्रक्चर के बाद जैसे मैंने आपको बताया, ये बॉडी के बाद योर लवली और साक्षी सक्षम इस टाइप का आपने लिख दिया, तो इस टाइप का लेटर पूरा कंप्लीट हो जाता है फ्रेंड्स। I hope आपको यहाँ समझ में आया होगा।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, अब सबसे पहला क्वेश्चन आपको आया कि पहले क्वेश्चन में आपको है write love and use with part of informal letter. Informative letter, informative letter में आपको लव का यूज़ कहाँ पर करना है, हेडिंग में करना, ओपनिंग में करना, बॉडी में करना या क्लोजिंग में करना। तो मैंने आपको बताया था, I hope आप अपना टिक करेंगे। अब I hope आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पर आपको लव का क्लोजिंग में करना मैंने आपको लास्ट में बताया था, तो क्लोजिंग में बताया था फ्रेंड्स मैं आपको। अब सेकंड क्वेश्चन आ गया friends, how would you address the receipt of informal informal letter. Informative letter में रिसीप्ट करने वाले को किस टाइप से दर्शाना है आपको, dear M R, dear sir या मैम, हेलो सर या my dear. तो इनफॉर्मल लेटर में आपको सर वगैरह नहीं लिखना क्योंकि आप अपने करीबी को लिख रहे, तो my dear लिख सकते हैं फ्रेंड्स। ये आएगा आपका सेकंड का आंसर। इसके बाद थर्ड रहेगा friends, in order to have the desire effect on the receipt what should. तो इसमें क्या आएगा, मतलब जो आप मैंने आपको तीन पॉइंट बताए थे, प्रॉपर फॉर्मेट होना चाहिए, टू द पॉइंट रिलेवेंट होने चाहिए, ग्रामेटिकली करेक्ट होने चाहिए। तो ऑल ऑफ द अबव एकदम सही आंसर रहेगा फ्रेंड्स। तो जैसा कि फ्रेंड्स मैंने आपको बताया है, लेटर अपने अपन ने कितने प्रकार के पढ़े हैं, बिजनेस लेटर के बारे में बात की, फॉर्मल के बारे में बात की, पर्सनल के बारे में बात की। ये वर्बल एक किसी प्रकार का लेटर नहीं रहता, यानी कि which of the following not kind letter, मतलब किस प्रकार का लेटर नहीं रहता, तो वर्बल लेटर नहीं रहता है friend. A good letter need not have, मतलब इसमें अच्छा लेटर कौन सा रहेगा friends, proper solution, clarity subject या क्लैरिफाई लैंग्वेज या लैटिन कोटेशन। मतलब सबसे पहले लेटर के लिए लैटिन कोटेशन ये वाली चीज़ रहेंगी, मतलब ये वाली नहीं रहेगी। बाकी लेटर लिखने के लिए ये सारी चीज़ की आवश्यकता रहेगी, प्रॉपर सॉल्यूशन, क्लियरिटी सब्जेक्ट या क्लियरिटी लैंग्वेज, इसकी आवश्यकता रहेगी। इसके साथ फ्रेंड्स आ जाता है which which sequence is following letter, मतलब फॉलोइंग लेटर लिखने के लिए आपको किस प्रकार से लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले solution, the main body, complementary close, इस टाइप का लिखना पड़ेगा। तो ये नहीं रहेगा फ्रेंड्स, या the main body, solution, complementary close, body complementary, address, body solution, body complementary, close solution, तो इस टाइप का रहेगा फ्रेंड्स। आप बताइए आपके हिसाब से क्या होगा, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया है ये सब। तो I hope friends आप समझ चुके होंगे, मैं आपको बता चुका हूँ solution, the main body, complementary close, इस टाइप से आपको करना है। अगला आ गया friends, sender complete address is required following type, मतलब कंप्लीट एड्रेस के लिए आपको क्या करना है कि फॉर्मल लेटर, इंटी टाइम या नन। तो इसमें ए और बी दोनों रहेगा फ्रेंड्स, ए और बी दोनों रहेगा सेंडर एड्रेस के लिए। देखिए फ्रेंड आप क्वेश्चन को समझिए, which which letter is formal type, formal type letter किसको लिखना है, तो आप देख सकते हैं फॉर्मल टाइप लेटर किसको लिखना है, मदर को, फ्रेंड को, सन को, एडिटर को। तो आपने देखा है इनफॉर्मल लेटर लिखा जाता है फ्रेंड के लिए, मदर के लिए, सन के लिए। फॉर्मल लेटर लिखा जाता है द एडिटर के लिए। द एडिटर एकदम करेक्ट आंसर आएगा इसका। अब which type of letter in informal, informal letter किसको लिखा जाएगा फ्रेंड्स? पेरेंट्स को, official letter, business letter, the editor letter. तो इनफॉर्मल लेटर किसको लिखा जाएगा? आई होप पेरेंट्स को इनफॉर्मल लेटर, लेटर लिखा जाता है, आप लोग समझ चुके होंगे। फ्रेंड्स सीक्वेंस है, which sequence is following is an informal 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 letter. Informal letter का सीक्वेंस क्या होगा मैं आपको बताने जा रहा हूँ, तो सीक्वेंस आप जरूर याद रखिएगा फ्रेंड्स। सबसे पहले सेंडर का एड्रेस रहेगा, फिर डेट रहेगी, फिर सोल्यूशन एंड बॉडी रहेगी फ्रेंड्स। तो आई होप आप समझ चुके होंगे। जिन लोगों ने डी आंसर दिया है एकदम सही आंसर उन लोगों का। सबसे पहले सेंडर का address, date, solution and body ये रहेगा फ्रेंड्स। देखिए साइन तो पीछे आता है, आप काट कैसे काटेंगे आप? साइन ये पीछे आता है सबसे पीछे, इसके बाद साइन यहाँ है तो ये पीछे आएगा, डेट, सोल्यूशन, सेंडिंग एड्रेस, तो साइन पहले है तो ये कट जाएगा। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। In which letter yours affectionately is written, मतलब योर अफेक्शनली कहाँ पर लिखा जाता है फ्रेंड्स? इनफॉर्मल में, फॉर्मल में, बहुत या दोनों। तो योर अफेक्शनली कहाँ लिखा जाता है फ्रेंड्स? तो योर अफेक्शनली हमेशा इनफॉर्मल लेटर में लिखा जाता है, ये इनफॉर्मल लेटर में लिखा जाता है। Your sincerely is written in which type of letter? Your sincerely कहाँ पर लिखा जाएगा फ्रेंड्स? तो हमेशा फॉर्मल लेटर में लिखा जाएगा। योर ओबिडेंटली, योर सिंसियरली, ये हमेशा फॉर्मल लेटर में लिखा जाएगा friends. Which is the correct style, तो which is the correct style में क्या आएगा? Your obediently, yours, your obediently, yours. तो मैंने आपको बताया था कि विच करेक्ट स्टाइल में आएगा योर्स ओबिडेंटली, सी नंबर वाला एकदम सही रहेगा। एपोस्ट्रोफी वगैरह ये कुछ भी नहीं लगता फ्रेंड्स, योर्स ओबिडेंटली सी एकदम सही आंसर आएगा। अब what should be tone formal letter, formal letter की टोन कैसी होनी चाहिए फ्रेंड्स? तो फॉर्मल लेटर की tone, formal tone, direct tone, polite tone, तो ऑल ऑफ द एबव आएगा friends, all of, all of the above आएगा, डी नंबर आएगा फ्रेंड्स में, 14 का डी कर लीजिएगा, ऑल ऑफ द एबव, मतलब फॉर्मल, मतलब फॉर्मल लेटर की टोन सभी प्रकार की होनी चाहिए। What should be the language formal letter, formal letter की लैंग्वेज कैसी होनी चाहिए फ्रेंड्स? मेटाफोरिकल, एनालिटिकल, आर्ग्यूमेंट या क्लियर स्ट्रेट फॉरवर्ड। मतलब फॉर्मल लेटर की एकदम क्लियर स्ट्रेट फॉरवर्ड रहनी चाहिए, उसमें किसी प्रकार की कोई बीच की बात नहीं होनी चाहिए, जो बात करनी है वही मुद्दे की बात होनी चाहिए friends. What should be the style information letter, informal letter, तो liquid, touch, simple and familiar, all the above, मतलब ये किसके लिए भेजा जाना चाहिए? तो सभी के लिए हो सकता है friends, all the, all these सभी के लिए भेजा जा सकता है।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने आपको सब लेटर के बारे में भी समझाया और क्वेश्चन भी लगवाए। तो अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगले वीडियो के लिए ऐसी पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाई करने के लिए चैनल में बने रहिएगा। ऐसी क्वेश्चन और प्रैक्टिस आपको करवाई जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।